बुरुवार को नागपुर के बेसा इलाके से गायब हुई पांत साल की मासूम का शव आज सुभ पानी की टाकी से बरामत हुआ है पांत साल की यह ब차 ना ही सुन सकती थी और ना ही बोल सकती थी गुरुबार को इस बच्ची के पिता राजु शाहु ने बेल तरोरी थाने में अपनी बेटी के अफरन की शिकायत दर्ज कराई थी पुलिस में दर्ज शिकायत के मुताबिक गुरुबार को दोपहर करीब तीन बजे ये बच्ची अचानक खेलते खेलते गायब हो गई थी हाला कि पुलिस में शिकायत के बाद बच्ची के परिजनों और इलाके के नागरिकों ने आसपास छानबीन की थी लेकिन लापता हुई बच्ची का कोई सुराग नहीं मिला और आज सुबह पानी के इस टाकी से शव बरामद होने पर तरह तरह की अटकले लगाई जा रही है फिलहाल पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है और आगे की जांच जारी है